चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हमारी economics की सीरीज चल रही है, इसका पार्ट नंबर 18। अभी तक हम लोग 17 पार्ट देख चुके हैं। जिन लोगों ने नहीं देखे यहाँ पर क्लिक करके एक आई बटन होगा यहाँ पर, इस पर क्लिक करिए, आपको हमारी पूरी सीरीज मिल जाएगी जो थ्री डॉट के बगल में होती है। आप लोग जनरली इसके बारे में जानते होंगे। आज हम लोग देखेंगे मौद्रिक नीति समिति के बारे में। ओके, अब देखिए इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूँ। अब स्टोरी सुनने की तो आपकी आदत हो गई होगी और इससे आपको जो अप्रोच होता है ना वो बहुत ही क्लियर हो जाता है। मुझे भी पढ़ाने में थोड़ा अच्छा लगता है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। मानते हैं आप हैं, ओके, ये आप हैं और आप अभी घर पर हैं, मतलब कॉलेज टाइम की कुछ दिन याद करिए जब आप बहुत घूमा करते थे, ओके, और आपके घर वाले आपको डांटते रहते थे, ओके, ये आप हैं और आपका कोई मित्र बन गया है। अब ये मित्र कौन है मुझे तो नहीं पता है, आप लोग ही समझ लीजिए किसके साथ में आप उस टाइम ज़्यादा घूमते थे, ओके। अब इनके साथ में आप घूमने लगे हैं, अब आपके घर वालों को पता चल गया ये कौन है। अब कॉलेज टाइम में आप लोग याद करते थे कौन किसके साथ आप घूमा करते थे और आपके घर पे पता चल गया था, फिर आपको बाहर भेज दिया गया था। अब आपके घर पे पता चल गया कि आप बहुत घूमने लगे हैं किसी के साथ में, तो घर वालों ने फ़ोन किया आपको, घर वालों ने एक निर्णय लिया मिलके और घर से आपको फ़ोन आया, आप घूम रहे थे दोनों लोग साथ साथ में और घर से फ़ोन आया, घर से फ़ोन आया और बोला गया कि आपको अब जाना पड़ेगा बाहर, क्योंकि यहाँ पर रहोगे तुम पढ़ाई नहीं करोगे, तुम्हें हॉस्टल में जाना पड़ेगा या फिर दूसरी सिटी में जाना पड़ेगा, ओके। फिर आपने जब फ़ोन रिसीव किया, आपको पता चला ऐसा, आपका मूड एकदम ऑफ हो गया। फिर आपने अपने साथी को बताया कि हमारे घर से अब मुझे बाहर जाना पड़ेगा, अब मुझे बाहर जाना पड़ेगा, मतलब तुम्हें छोड़ के जाना पड़ेगा। फिर तुम्हारे साथी ने कहा तुम मुझे छोड़ के चले जाओगे, तो आपने कहा ये मेरा निर्णय नहीं है, मैं तो नहीं जाना चाहता, मैं तो तुम्हारे साथ पूरी ज़िंदगी बिताना चाहता हूँ, लेकिन ये निर्णय घर का है, ये निर्णय है एक घर का निर्णय है, मेरा निर्णय नहीं है। ध्यान से सुनिए तभी आप इस चीज़ को क्लियर कर पाएंगे। ये निर्णय मेरा नहीं है, घर का निर्णय है। उन्होंने कहा है कि मुझे बाहर जाना पड़ेगा, तो अब मेरी मजबूरी है, मुझे जाना पड़ेगा, ओके। तो ये निर्णय किसका है? घर का निर्णय है। लेकिन क्या घर ने निर्णय लिया है क्या? ध्यान से सुनिए, घर क्या है? घर तो एक संस्थान है ना। क्या एक संस्थान है, एक संस्था है, एक इंस्टीट्यूट है ना। अब इस संस्थान में बहुत सारे लोग रहते होंगे, ओके, जैसे आपके घर में सदस्य, इस संस्थान में बहुत सारे सदस्य होंगे। अब ये सदस्य कौन हो सकते हैं? आपके पापा जी हो सकते हैं। ध्यान से सुनिए, देखिए आपको अभी ये अप्रोच बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। आपकी माँ हो सकती हैं, आपके भाई बहन, ताऊ ताई, दादा दादी, कुछ भी, मतलब जितने सदस्य आपके यहाँ रहते हैं, मान लीजिए सभी लोग हैं। अब ये निर्णय है, ये निर्णय घर ने थोड़ी ना लिया, लेकिन आपने अपने मित्र से क्या कहा, ये निर्णय मेरा नहीं बल्कि घर का निर्णय है। तो घर ने नहीं लिया, घर क्या है, एक संस्थान है, इस संस्थान में बहुत सारे सदस्य रहते हैं। अब इन सदस्यों ने ये निर्णय लिया। अब हो सकता है केवल आपके पापा जी ये निर्णय लिए हों, या फिर आपके जो बड़े सदस्य हों, घर के जितने भी बड़े लोग हों, सबने मिलके ये निर्णय लिया हो। इसी तरह क्या होता है, आप ध्यान सुनिए, ये मौद्रिक नीतियां मैं, मैंने आपको बताया था ये कौन जारी करता है, हमारे देश की केंद्रीय बैंक। और हमारे देश की केंद्रीय बैंक कौन है, आरबीआई। यानी कि मौद्रिक नीतियां कौन जारी करता है, आरबीआई। लेकिन आरबीआई क्या है, आरबीआई एक संस्थान है, इसीलिए मैंने ये स्टोरी आपको सुनाई थी। अब आपको समझ आ गया। अब इस संस्थान के अंदर कुछ सदस्य होंगे, जैसे आपके घर के अंदर कुछ सदस्य होते हैं, इस तरह इस आरबीआई एक संस्थान है, संस्थान के अंदर बहुत सारे सदस्य हैं। ये सदस्य निर्णय लेते होंगे ना कि ये मौद्रिक नीतियां इनको हम कम करें या ज़्यादा करें या फिर इतना ही रहने दें। तो आपको समझ में आ गया। तो घर क्या है, एक संस्थान है, और इसी घर को क्या मानिए, आरबीआई मानिए। तो मैं आपसे बोलता हूँ कि मौद्रिक नीतियाँ आरबीआई जारी करती है, तो आरबीआई नहीं जारी करती है, बल्कि आरबीआई के अंदर कुछ सदस्य होते हैं, वो सदस्य मिलके ये निर्णय लेते हैं कि मौद्रिक नीतियाँ क्या होनी चाहिए। अब आपको क्लियर हो गया ना। तो आज हम यही देखने जा रहे हैं कि ये निर्णय कौन लेता है, मौद्रिक नीतियाँ कम होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए, यानी कि ये निर्णय कौन लेगा, यही आज हम लोग देखेंगे। ओके, तो चलिए मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। अब आप लोगों के लिए समझ में आ गया स्टोरी भी, ये स्टोरी ध्यान रखिए तो आप हमेशा इसको याद रखेंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। मौद्रिक नीति समिति, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी भी इसको बोलते हैं। तो ये दो भागों में हम इसको देखेंगे। दो हज़ार छह, दो हज़ार छह से पहले अलग कंडीशन थी और 2006 के बाद से एक अलग कंडीशन है जो निर्णय लेता है। ओके, तो हम दोनों कंडीशन देखेंगे और हम देखेंगे पहले हम जिस व्यवस्था को अपनाते थे उसे ख़त्म क्यों कर दिया गया और नई व्यवस्था हमें क्यों लानी पड़ी, ये भी मैं आपको बताऊंगा, जिससे आप दोनों, आप इन दोनों में तुलना भी कर पाएंगे। ओके, तो 2006 से पहले जो मौद्रिक नीतियाँ थीं इसके लिए जो कौन जारी करता था, आरबीआई के गवर्नर। लेकिन आरबीआई के गवर्नर के लिए एक क्या कहते हैं, एक कमेटी होती थी, मतलब एक समिति होती थी जिसे बोलते थे टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी। ये कब होती थी? ये 2006 से पहले होती थी, मतलब 2006 के बाद इसको समाप्त कर दिया गया। ओके, तो आपको ये पूछा जाता है कई बार, तो 2006 से पहले आरबीआई के जो गवर्नर था इनकी सहायता के लिए, इनकी सहायता के लिए क्या थी, एक कमेटी थी जिसका नाम था टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी। ओके, अब देखिए ये टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी थी, इसके जो, जो अपने सुझाव देती थी, इन्हें आरबीआई के गवर्नर को मानना अनिवार्य नहीं था, अनिवार्य नहीं था। यानी कि देखिए इस गवर्नर के लिए क्या है, एक समिति है। अब इसके लिए किसी चीज़ पर राय चाहिए अपनी गवर्नर जो आरबीआई के गवर्नर हैं, इन्हें अब किसी भी मुद्दे पर राय चाहिए। जैसे अब टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी है, इन्होंने कह दिया कि भाई इन्फ्लेशन बहुत बढ़ रहा है, अब हमें इस इन्फ्लेशन को कम करना चाहिए, इस इन्फ्लेशन को कम करना चाहिए। अब इस इन्फ्लेशन को क्या करना चाहिए, कम करना चाहिए। लेकिन आरबीआई के गवर्नर को लगा इन्फ्लेशन सही है, मतलब उन्होंने कहा एकदम सही, एकदम तुर्रम खा, एकदम जैसे ताना था, उन्होंने कहा हम नहीं चेंज करने वाले, ओके। और इधर टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी का सुझाव है कि इन्फ्लेशन को कम करना है, लेकिन गवर्नर चाहता है मुझे कम नहीं करना है, वो अपनी जिद पर अड़ गया। तो क्या होगा, अब देखिए इस अवस्था में जो टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी ने कहा आपको इन्फ्लेशन कम करना है, आरबीआई गवर्नर मानने के लिए बाध्य नहीं है, यानी कि अनिवार्य नहीं है। अब जो भी एक कमेटी सुझाव देगी, जो भी ये सुझाव देगी उसे मानना अनिवार्य नहीं। तो इससे क्या हो गया, अब देखिए ये तो तानाशाह हो गया ना। अब आरबीआई हमारी पूरी अर्थव्यवस्था को कंट्रोल करती है। अभी तक आप लोग देख चुके हैं ना कि पूरी अर्थव्यवस्था को कौन कंट्रोल करता है, एक तरह से आरबीआई कंट्रोल करती है ना। तो आरबीआई पूरे देश की जो अर्थव्यवस्था है वो क्या सिर्फ एक व्यक्ति के हाथ में दे दी जाए, क्या एक व्यक्ति के हाथ में दे दी जाए तो, तो ये तानाशाह हो गया ना। अब ये जैसा चाहेगा वैसा करेगा, क्योंकि एक इंसान के हाथ में पूरे हमने देश की कमान दे दी है, इसीलिए व्यवस्था ठीक नहीं थी, बाद में हम दूसरी व्यवस्था लेके आए। तो इससे क्या हुआ, आरबीआई का गवर्नर था उसके पास वीटो पावर आ गई, मतलब विशेषाधिकार आ गया, वो जो करना चाहे जैसा करना चाहे कर सकता था। वो चाहे हम इन्फ्लेशन और दर को घटाएंगे या बढ़ाएंगे तो वो अकेले ही बढ़ा सकता था। उसे इस समिति के सुझाव मानने के लिए कोई भी ऐसी अवस्था, कोई भी ऐसी प्रक्रिया नहीं थी कि वो बाध्य हो उसके लिए, ओके। तो ये तो कंडीशन ठीक नहीं थी ना। तभी उर्जित पटेल एक समिति आई जिन्होंने सुझाव दिया इसका, जो अभी हम लोग बात करेंगे मौद्रिक नीति समिति का। तो मौद्रिक नीति समिति है, इसका सुझाव किसने दिया, तो इम्पोर्टेंट हो जाता है, आपको ध्यान रखना है। एक उर्जित पटेल हैं जिनके नेतृत्व में एक समिति का गठन किया गया था, जिन्होंने सुझाव दिया था अपनी रिपोर्ट में कि हमें एक नई व्यवस्था लेके आनी चाहिए कि मौद्रिक नीति समिति, यानी कि जो टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी है इसको समाप्त कर देना चाहिए, मतलब इसको खत्म कर देना चाहिए और इसकी जगह पर हमें एक नई व्यवस्था लेके आनी चाहिए मौद्रिक नीति समिति की। आप लोगों को समझ में आ गया कि हमने इसको क्यों खत्म किया, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हमारे पूरे देश की कमान है वो सिर्फ एक व्यक्ति के हाथ में आ जाए, क्योंकि जो आरबीआई का गवर्नर था इस व्यवस्था में, जो ये व्यवस्था थी ना, इस व्यवस्था में आरबीआई के गवर्नर के पास वीटो पावर थी, विशेषाधिकार था। तो विशेषाधिकार होना ही अच्छी बात नहीं है, क्योंकि पूरे देश की अर्थव्यवस्था की बात है, ओके। तब क्या किया गवर्नमेंट ने, एक नई व्यवस्था लेके आई 2006 से, जिसका उपयोग किया जाता है। चलिए अब हम लोग इसको देख लेते हैं, तो पहले मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। तो 2006 से एक समिति का गठन किया गया। ओके, पहले कौन था? सिर्फ एक गवर्नर ही जो नीतियां थी वो लागू करता था। ओके, लेकिन अब क्या किया गया, एक समिति लाई गई जिसमें छह सदस्य होते हैं। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, कितने सदस्य होते हैं? छह सदस्य होते हैं। अब मैं आपसे पूछता हूँ मौद्रिक नीति समिति है, इसमें कितने सदस्य हैं? तो आपको ध्यान रखना है कितने सदस्य हैं, छह सदस्य हैं। ओके, अब देखिए ये सदस्य हैं, इनको भी दो भागों में बांटा गया, तीन और तीन सदस्यों में। जो तीन सदस्य हैं वो आरबीआई के प्रतिनिधि होंगे, यानी कि इसमें कौन होगा? एक गवर्नर होगा, आरबीआई के जो गवर्नर होते हैं एक गवर्नर होगा और दो अन्य प्रतिनिधित्व होंगे, अन्य प्रतिनिधि होंगे किसके? आरबीआई के। यानी कि तीन लोग किसके हो गए? ये तीन लोग हो गए आरबीआई के। ओके, तो इसमें प्रतिनिधित्व किसका हो गया? आरबीआई का हो गया। अब तीन सदस्य किसके होंगे? आपके दिमाग में ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है। तो ये तीन सदस्य होंगे, ये किसके होंगे? ये गवर्नमेंट के होंगे। किसके होंगे? गवर्नमेंट के। अब देखिए गवर्नमेंट है वो हमारे द्वारा चुनी गई सरकार है ना। गवर्नमेंट किसका प्रतिनिधित्व करती है, किसको रिप्रेजेंट करती है? हम लोगों को रिप्रेजेंट करती है ना। तो हमारा भी प्रतिनिधित्व होना चाहिए कि अर्थव्यवस्था कैसी चल रही है, इसीलिए इसमें गवर्नमेंट के भी जो तीन सदस्य हैं उनको लाया गया। तो तीन सदस्यों का चयन कौन करेगी? सरकार। लेकिन सरकार, इसमें एक बात इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो ये सदस्य होंगे, मतलब तीन ये सदस्य हैं, इनका चुनाव राजनीतिक रूप से नहीं होगा, बल्कि कैसे होगा? ये ऐसे सदस्य होने चाहिए जिसे अर्थव्यवस्था में जो अर्थशास्त्र होता है उसमें विशेष ज्ञान हो, या फिर उन्हें जो अर्थशास्त्र से संबंधित या जैसे कि अर्थशास्त्र से संबंधित उन्हें विशेष ज्ञान हो। ऐसा नहीं है कि वो केवल राजनीतिक, जो राजनीतिक लोग हैं उन्हें ला करके डाल दिया, ऐसा नहीं है कि अनपढ़ लोग हैं उसको ला करके इसमें इस समिति में रख दिया, ऐसा नहीं हो सकता है। वो अर्थशास्त्र का या तो विद्यार्थी होना चाहिए या फिर उसे अर्थशास्त्र में अलग से एक विशेष ज्ञान होना चाहिए। इन्हीं लोगों को गवर्नमेंट क्या कर सकती है, इन तीन सदस्यों में नियुक्त कर सकती है। और देखिए अब इसमें निर्णय कैसे लिया जाएगा, देखिए तीन सदस्य हो गए आरबीआई के और तीन सदस्य हो गए गवर्नमेंट के। अब इसमें निर्णय कैसे लिया जाएगा, जैसे ही कोई भी मुद्दा है तब इसमें क्या होगी, एक वोटिंग होती है। क्या होती है? वोटिंग होती है। जैसे कोई भी निर्णय लेना होता है तो इसमें वोटिंग होती है। तो वोटिंग कैसे होगी? वोटिंग होगी बहुमत के आधार पर। मानते हैं जैसे कि किसी ने कहा, जैसे कि अ, हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि दर बढ़नी चाहिए, दर बढ़नी चाहिए और दूसरी तरफ दर नहीं बढ़नी चाहिए। ओके, दो हैं। अब इन पे वोटिंग होगी तो कुछ लोगों ने कह दिया, मतलब चार लोगों ने कह दिया, चार सदस्य हैं, फोर मेंबर हैं, जिन्होंने कह दिया दर, दर को बढ़ाना चाहिए, और दो सदस्य ऐसे हैं जिन्होंने कह दिया कि दर नहीं बढ़नी चाहिए। तो क्या हुआ, चार के इधर बहुमत आ गया ना। अब जिधर भी बहुमत होगा वही निर्णय माना जाएगा, यानी कि ये निर्णय अब लागू करना, करना पड़ेगा किसको, आरबीआई को। ओके, अब ये निर्णय क्या हो जाएगा, निरस्त हो जाएगा। यानी कि इसमें निर्णय कैसे किया जाता है, वोटिंग के आधार पर। किस आधार पर? वोटिंग होती है। और वोटिंग के बाद देखा जाता है जिधर भी बहुमत होगा जिधर भी बहुमत होगा वही निर्णय क्या होगा, अप्लाई किया जाएगा, वही निर्णय माना जाएगा। लेकिन ऐसी भी तो अवस्था आ सकती है कि जैसे कि इस, इसमें और इसमें तीन तीन मेंबर हो सकता है। तीन मेंबर ने कह दिया कि दर बढ़नी चाहिए थी और तीन मेंबर ने कह दिया दर नहीं बढ़नी चाहिए थी, तो इसमें क्या होगा, देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें उसका निर्णय माना जाएगा जिधर आरबीआई का गवर्नर होगा। मानते हैं अगर आरबीआई का गवर्नर इस तरफ है तो ये वाला निर्णय सही हो जाएगा, अगर आरबीआई का गवर्नर इस तरफ है तो ये वाला निर्णय सही हो जाएगा। यानी कि जब बराबर की स्थिति होगी तो किसका जो पल्ला किसका भारी होगा, जिधर आरबीआई का गवर्नर होगा। यानी कि गवर्नर को यहाँ पर थोड़ी ज़्यादा पावर दी गई है, वरना आम सदस्यों में और गवर्नर में क्या अंतर रह जाएगा, तो वो कहेगा भैया मुझे गवर्नर ही नहीं रहना, क्योंकि उसके पास कुछ एक्स्ट्रा पावर होनी चाहिए ना। तो इसीलिए कहा गया अगर बराबर की स्थिति होगी तो उसका निर्णय माना जाएगा जिधर गवर्नर होगा। ओके, तो आप लोगों को ये समझ में आ गया, यही यहाँ पर मैंने आपको बताया है। तो आप लोगों को समझ में आ गया सारी चीज़ें। और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को सभी लोगों को बताना है कि वर्तमान में जो आरबीआई के गवर्नर कौन है और इससे पहले कौन रह चुके हैं, यानी कि पिछली बार कौन थे, पूर्व गवर्नर कौन है, कौन थे और वर्तमान में कौन है। ये दो क्वेश्चन है, आप लोगों को इसको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि इतनी ईजी तरह से मैं आपको पढ़ाता हूँ तो थोड़ा मेरा भी सपोर्ट कर दीजिए। ओके, चलिए मैं इस वीडियो को यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ और क्वेश्चन का आंसर सभी लोग दीजिए, मैं सभी का चेक करूँगा। ओके।